ओम सिरी गनेशा नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26 फरवरी रविवार के रासी फलके बारे में कि यह दिन मेश रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आर्थिक इस्थिति आपके लिए काफी मजबूत रहने वाली है और धन प्राप्ति के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त होंगे इसलिए हर तरह से आज सजग रहें कामकाज को लेकर बहतर प्रदसन करने की आज कोशिस करें ताकि आपकी आर्थिक इस्थिति में इजाफा हो सके धन धन प्राप्ति के उदेश्यों की आज पूरती हो सकती है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो साती सात समय आज आज आपके लिए बहतरीन परस्तितियां तैयार कर रहा है दोस्तो आज आप अपने अंदर अदबुद उर्जा वे आत्म विश्वास महसूस करेंगे तथा आपकी कार्रे छमता में भी इजाफा होगा युवा वर्ग को भी कोई मन मुताविक कार्रे बनने से रहत मिलेगी आज दो फैरबाद परस्तितियां आपके पक्ष में बहुती अनुकूल हैं दिन की सुरुवात में ही अपने महत्पपून कार्रों से सम्बंदित रूप रेखा आप बना ले संतान की तरफ से कोई सुब समाचार मिलने से बहुत अधिक रहत आपको मिलेगी दोस्तो कुछ समय से आप अपने अंदर अधवुद परिवर्तन महसूस कर रहे होंगे अंदर छिपी हुई प्रतिवा और नौलिज को पहचाने तथा उसका प्रियोग करें इस समय की की गई महनत के निकट भविस्थे में बहुती उचित परिणाम आपको हांसिल होने वाले हैं दोस्तो आज किसी काम में एप्रतियासित लाब की भी इस्तिती बन रही हैं अपने काम के प्रती एकागर चित रहें इसके लिए कोई छोटी यात्रा भी आपको करनी पड़ सकती हैं विध्यारतियों को भी किसी कंपटिशन में सफलता मिलने की आज पूरी संभाव ना है दोस्तो इस समय की की गई महनत के उचित परणाम हासिल करने के लिए करम प्रधान तो होना ही पड़ेगा इसलिए अपनी उर्जा का आप भरपूर इस्तमाल करें अगर प्रॉपर्टी संभन्दित कोई आज आप योजना बना रहे हैं तो आज उसके फलीभूत होने का समय आ गया है जिहा दोस्तो आज भागय आपके पक्ष में हैं पिछले कुछ समय से जिन कारों में रुकावटे आ रही थी आज उन कारों का पूरा होने का समय आ गया है आपको अपनी महनत के अनुरूप उचित परणाम आज हांसिल होने वाले हैं जिससे आपको काफी खुसी क अनुबब होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो परिवारिक विवादों से आज आप बचने का प्रियास रखें और सब के साथ आपसी समंजस बहतर बनाए रखने का प्रियास करें ताकि घर परिवार में शुक शांती हो और घरेलू विकास संबब हो सके माता पिता का ख्याल रखें किसी भी तरह की समस्या होने पर उनका ख्याल आप विशेश रूप से रखें दोस्तो साथि साथ किसी समय भावुकता और आलस की वज़े से बनते कारों में विगन पढ़ सकता है और कुछ उपलब्दियां भ आपको भारी नुकसान का सामना करना पर सकता है परंतु ज़्यादा सोच विचार करने से कई उपलब्दियां हाथ से निकल सकती हैं दोस्तो आए के साथ साथ खर्चों की भी इस्तितियां रहेंगी आप अपनी कोई महत्वपूर्ण वस्तू आज कहीं रख कर भूल सकते है या खो सकती हैं इसलिए किसी भी प्रकार की आप लापरवाई ना बरतें दिल की बजाए दिमाग से निर्नेले भविस्ते की चिंता को छोड़कर वर्तमान गतिविद्यों पर ध्यान अधिक केंद्रित रखें ऐसा करना आपके लिए अवश्य से ही लाबदायक साबित होग कभी कभी आपकी संकालू प्रवर्ती आपके और दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन जाती है इसलिए अपने विचारों को सकारात्मक रखना अतियावशक है आज कोई पेमिंट भी आपको करनी पड़ सकती है जिसकी वज़े से आर्थिक इस्तिती थोड़ी कमजूर ह हो सकती है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तों के साथ फैमिली गैट टूगेधर होना तनाव को दूर करके मन प्रफुलित करेगा तथा परिवार के लोग भी खुस रहेंगे दोस्तों साथे साथ परिवार में कुछ वैचारि रहेगा प्रेम संबंदों में सात्विक्ता रखना आवश्चक है साथ साथ पती पतनी में भावनात्मक तथा विश्वास पूर्ण रिस्ता रहेगा जिससे घर परिवार में भी वातावरण खुसनुमा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज वैवसाइक गति विदियों में छोटी छोटी परिशानियां आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से कारों में आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा रहेगा जहां दोस् वाले ध्यान रखें कि उच अधिकारियों के साथ संबंद खराब ना हों आज का दिन पेमेंट कलेक्शन करने और मार्केटिंग के लिए अती सुब है क्योंकि रुक्वी ही पेमेंट मिलने से आर्थिक समस्याइं हल होंगी नोकरी पेसा वैक्तियों को भी उनके उचित पर अड़ा ओर्डर भी मिलने की संभावना बन रही है इसलिए अपने वैवसाइक गति विद्यों पर बहुती अधिक एकागर चित रहें नोकरी पेसा वैक्तियों को भी अपनी फाइलें और दस्तावेज समाल कर रखने की आवश रखता है विध्यार्तियों के लिए भी आज से ही फाइदा मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो ठकान और कमजोरी आज आपको महसूस होगी इसलिए उचित खान पान और आराम पर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें साथी साथ अपने स्वास्थ को और भी सेवत्र होने के बाद एक सवा मीटर लाल कपड़ा लें ज्यां दोस्तो उस सवा मीटर लाल कपड़े में आप अपने श्रद्धा के अनुशार अपने शामर्त के अनुशार गुड़ और चावल भरकर आप किसी जवतमंद को भगवान शुरदेव के समर्ण करते हुए दान करें ज्यां दोस्तो ऐसा करने मात्र सेही भगवान शुरदेव आपके समस्त कष्टो को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं सभी परिशानियों का अंत करेंगे और आपके जीवन में खुसियां खुसियां होंगी ज्यां दोस्तो आप इस उप करना ना भूले धन्यवाद